आज की वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले है फिजिकल फिटनेस टेस्ट के वारे में इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले है आपर यूथ फिजिकल फिटनेस टेस्ट इसकी फुल फॉर्म होती है American Alliance for Health and Physical Education and Recreation and Dance भी इसमें होता है दान्स ये डी होता है इसके आगे डी भी जुड़ गया है और कब-कब ये सारी चीज़ें जुड़ते गई इसका नाम किस तरह से चेंज होता गया तो सारी चीज़ें हम स्टेप बाइ स्टेप पढ़ते चलेंगे सबसे पहले ये थी Association for the Advancement of Physical Education फिर 1903 के अंदर इसमें इसका जो नाम है वो यहां पर चेंज हो गया APA इसको अब बोला जाने लगा American Physical Education Association फिर 1937 के अंदर इसमें Health को जोड़ा गया पर नाम क्या होगे इसका American Association for Health and Physical Education इसके अंदर रिक्रेशन को जोड़ा गया इसमें मनरंजन के बढ़ते हुए दौर को देखते हुए इसमें रिक्रेशन को भी जोड़ा गया तो नाम क्या हो गया American Association for Health Physical Education and Recreation इसका नाम हो गया और फिर 1958 के अंदर ये टेस्ट बनाया गया अपार यूथ फिजिकल फिटनेस टेस्ट ये कब बनाया गया 1958 में पॉल हंसी कर इनकी अध्यक्षता में ये बनाया गया पॉल हंसी कर जैती है जैसे देखिए पुल अप से बॉइस के लिए लैक साम है गल्स के लिए स्ट्रेटनी सिट अप से शुटल रन सॉफ्ट वाल ट्रो फर डिस्टेंस से स्टेंडिंग लॉंग जंप इसमें अब इसको रिवाइज किया गया है लेकिन उस टाइम पर इसमें सेवन टेस्ट आइटम बनाए गये थे इनको हम आगे पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले 1974 के अंदर अब इसमें डांस को भी इंक्लिवड किया गया अहफ़ड अमेरिकन असोसेशन पॉर है फिजिकल एजुकेशन डिक्रेशन एंड डांस इसका नाम हो गया फिर 1976 के अंदर आप पर टेस्ट वैटरी जो है वो रिवाइज की गई जिसकी आप पर किसके तरह रिवाइज की गई पॉल हंसिकर और गई जी रिव के तरह रिवाइज की इसका नाम अगें चेंज हो गया अमेरिकन एलाइंस एल्थ फिजिकल एजुकेशन डिक्रेशन एंड डांस इसका नाम हो गया फिर 2013 में इसका नाम जो है फिर से चेंज हो गया अब इसको क्या बोलते है शेप अमेरिका के नाम से अब यह जाना जाता है शेप अमेरिका यान इसमें हम आगे पढेंगे आपपर यूध फिजिकल फिटनेs टेस्ट इसके अंदर जो हमारी टेस्ट वैटरी ज तेस्टे जासे हमें रहता जाएंगे उनको हम आगे डिसक्स गते जाएंगे जैसा ं developers एम इसमें जो soft wall throw for distance उसको हटा दिया गया और कुछ option दिखे 600 yard run walk के साथ इसमें जोडे गए 1 mile run walk 10 to 12 age के लिए और 1.5 mile run walk 13 year and above के लिए और 9 minute run walk 10 to 12 year के लिए 12 minute run walk 13 year and above के लिए बाकी इसमें वही हैं कि pull ups for boys अब सबसे पहले हम करेंगे पुलपस के लिए जिसका अब्जेक्टिव क्या होता है हमारी शोल्डर की हमारे आम की मसल की यहां पर इंडोरेंस और स्ट्रेंथ को मेजर करना इसका अब्जेक्टिव रहता है और पुलपस को कैसे किया जाता है इसमें एक horizontal बार रहती है जिसकी हाइट जो है वह सबसे लंबा जो खिलाड़ी है उसके पर इसमें इसके अबसे साफे आओ और एक ंपर हे जाता है इसमें पीछे जाता दो आनाो पर खिलाइट भर यहां से फिर इसमें उभर लायाँ पाउं को जर्प नहीं करना है किक नहीं कर सकते हैं तो इसमें जर्प करना किक करना तो इस नहीं रहता है और जो भी यहां पर पूरे अच्छी तरीके से कंप्लीट पुल अप करता है उसका यहां पर स्कोर किया जाता है जो भी जा जितने ज्यादा पुल अप लगाएगा बि करता है अपने जो हाथ है वो पूरे नीचे नहीं करता है ठीक है पूरा हाथ की कि हमारी बाजू की कि स्यंथ और इंडॉर एस को यहां पर मेजर करना इसका सब्सक्राइब कर रहता है यए अब्जय कर चया चया झाता है चुबियर सब्सक्राइब मनाऊट ऑन असन फार पर इस त्रा सी लटका जाता है चिन जो है कि वो की उपर रहती है और इस पोजिशन को जो ज्यादा देर पर मैंटेन करके रहता है तो उसका टाइम यहाँ पर नोट के जाता है जो ज्यादा देर इसको इस तरह से पोई डिये जाते हैं तो नेक्स जिसमें सीट आपस सीट उपस के अंदर देखिए इसका जो तो इसमें खिलाडी जो हो इस तरह से अपनी बैक के उपर लेट जाएगा और किसी दूसरे खिलाडी का भी यहां पर है लिए जा सकते हैं ताकि जो पाऊ है उनको पकड सके और फिर वो क्या करेगा यहां से उपर उठने की कोशिश करेगा अपने हाथ जो होगे खिलाडी के यहां बैक में अपनी नेक के उपर रहेंगे और खिलाडी जो हो इस तरह से उपर की तरफ को प्रेशरीर को उठाएगा और अपनी अलबो से नीज को यहां पर टेच करने की कोशिश करेगा और जितने जादा जो यहां पर सिट अप लगाएगा सही तरीके से तो 60 सेकंड इ एक चीजिस में और हदियान अखने वाली की सिट अप करते टाइम जो खिलाडी अपने अब्डॉमिनल को यहां पर टाइट करके रखेगा तो क्यूंकि से अब्डॉमिनल की और हीप की यहां पर इंडॉरेंस को देखा जा रहा है तो जो एब्डॉमिनल वाला पार्ट है उ इस तरीके से फीट जो है ख्लाडी के वहां पर इस तरीके से रहना चाहिए और हील टू हील जो डिस्टास से बहु बारा इंच का रहना चाहिए नेक्स है शटल रन शटल रन का जो अब्जेक्टिव है वह होता है एजिलिटी एंड स्पीड को मेजर करना तो इसके लिए हम ब्लॉक्स होंगे ब्लॉक्स होंगे हमें 2x2x4 इंच के ब्लॉक होंगे और स्टॉब ऑच इसमें चाहिए और चॉक पाउडर टीके मार्किंग टेप तो यह एक्यूमें इसमें रहेंगे और इसमें दो पैरलल लाइन जो है वह मार्की जाएगी 30 फीट की और जो यहां पर अब इसमें किया क्या झाता है यहां पर देखिए हमारे पास इनको यहां पर लाइन के पीसरे यहां पर ब्लेस कर दिया जाएका घाञी कर जाएका तायाजा ज्याए बॉल टेये चाह nuevo फिर ल evil डाड़ी में यहां वह तार्यवां इसमें र्लॉक्स को यहां पर उठा लेग और फिर अगेन यहां पर दूसरे ब्लॉक के लिए आएगा उसको भी उठा कर दूसरी तरफ रख देगा तैसे ही वह अपना दूसरा ब्लॉक रख देता है फर्स लाइन के पीछे तो इसका टाइम जो है बो स्टॉप हो जाएगा और उसको दो यहां पर ट्राइल दिये जाते तो यह चीजे है इसमें शटल रन इसके आगे है स्टैंडिंग लॉंग जंप क्या है इसमें लॉंग जंप की ही तरह है लेकिन यह खड़े-खड़े किया जाता है अब लॉंग जंप के अंदर क्या है खिलाडी जो है वह रन अप लेकर दौड कर आएगा और फिर यहां पर जंप कर लेगा लेकिन स्टैंडिंग लॉंग जंप या स्टैंडिंग ब्रॉड जंप भी इसको बोलता है इसमें खिलाडी जो है वह खड़े-खड़े ही यहां पर जंप करेगा और ज्यादा से ज्यादा दूरी तक वह जंप करने की कोशिश करेगा और इसका अबजेक्ट इसके लिए क्या चाहिए होगा हमारे पास एक टेक-आफ लाइन यहां पर ले लेंगे और मैट या फ्लोर हमारे पास रहेगा या लैंडिंग पिट है हमारे पास और टेक-आफ लाइन के पीछे जो है वह बहुत इस तरह से खड़ा रहेगा और ज्यादा से ज्यादा दूरी तक वह यहां पर जम करने की कोशिश करेगा जो पाउं उसके है पैरलल रहेंगे और अपने पाउं को वह बैंड कर सकता है अपने नीज को बैंड कर सकता है और बैंड करते हुए वह यहां पर कूदेगा और जितनी ज्यादा दूरी तक कूदेगा तो वह उसका स्कोर सब्सक्राइब को चाहिए त Means कितने प्राइब दे जाते हैं तीन त्राइब चैते हैं 50 यार्ड डैश जो अबजेक्टिव है भुह मेचिमुट्स्पीड को मेजर करना और इसके लिए स्टापबोच चाहिए फ्लैट सर्फेस चाहिए दौडने के लिए तो और इसमें दो पैलल लाइन लगाई जाएंगी फिप्टी यार्ड की इसमें किलाडी लाइन के पीछ तरह से खड़ रहेगा और जैसे ही उसको सिगनल मिलेगा रेडी गो का तो वह अपना रणिंग जो ह हो सके वह क्रॉस करेगा फिनिश लाइन को यहां पर क्रॉस करने की कोशिश करेगा एस सून एस पॉसिबल ठीके जितना जल्दी हो सके जितना फास्ट वह दौड सकता है वह फिस्ट लाइन को यहां पर कंप्लीट करने की कोशिश करेंगी खिलाडी और उनका टाइम नोट क जाएगा और जो भी खिलाड़ी जितने कम टाइम में यहां पर इस दौड को पूरा करेगा उस तरीके से उसकी स्पीड और स्पीड मेक्सिम स्पीड को मेजर किया जाएगा तो यह था फिटी यार डैश फिरेज सिक्स हंड़ यार्ड रन वॉक अब इसके लिए ओप्शन भी दे रखे हैं कि हमने और लेटी पर रखे हैं कौन सी एज के लिए कौन-कौन से यहां पर ऑप्शन दे रखे हैं हम पढ़े चाहिए जिसमें हमारे पास दो पैरलर लाइन लगाई जाएंगी 600 यार्ड की यहां पर और खिलाडी जो है अगे इसमें देखे है जितना जैसे ही सिगनल मिलेगा रेडी गो का और खिलाडी जो है वह 600 यार्ड की दूरी जितने कम टाइम में यहां पर दोड़ सकता है वह पर कार्डियोरेटरी इंड Dubai को मेजर करने का यह पर तरीका है तो स्कोरिंग उस stitch से कियाएगी ठीकेर जो टाइम है वह यहां पर रिकॉर्ड होगा ठीके उस साब से उनकी कार्डियोरेटरी रेड का पता चलेग पार जो रिकॉरिंग देखे इՂसमें रिकॉर्ड की जाए फिर उसके बाद यहां पर थोड़ा सा रिवीजन के लिए अगेन यहां पर बता देती हूं यह हमारे टेस्ट है पुल अप स्पूइस के लिए लेक्स आप हैंग स्ट्रेट नी सिट अप स्टेंडिंग ब्रॉड जंप सॉफ्ट वाल थ्रो फॉर डिस्टैंस 50 यार्ड फिटनेश टेस्ट जो कि 1958 में बना था इसमें सेवन टेस्ट वैट्रीज थी अब इसमें सॉफ्ट वाल्स प्रूफ और डिस्टैंज जो है वो हटा दिया गया है और इसका अब्जेक्टिव क्या रहता था एक्स्प्लूसिव पावर ऑप ता आम एंड शोल्डर मसल यह सार अब्जेक्टिव यहां पर आप पड़ सकते हैं आराम से वीडियो को पॉस करके अब्सक्राइब